दोस्तों ऑटो सेक्टर कंपनी को लेकर बहुत बड़ी अपडेट आज के दिन निकल कर आई है, जो कि आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं। और अगर ऑटो सेक्टर कंपनीज की बात करते हैं तो उसमें सबसे बड़ा नाम आता है tata motors का। जी हां दोस्तों, tata motors का शेयर अभी तीन सौ सात रुपये पर ट्रेड कर रहा है और अगर आप यहां से एक फ्रेश एंट्री बनाते हैं तो काफ़ी बड़े रिटर्न्स, काफ़ी अच्छे रिटर्न्स आपको क्वार्टर फोर के रिजल्ट के बाद ही देखने को मिल सकते हैं। तो क्या आपको यहाँ पर खरीदारी कर लेना चाहिए या कुछ समय के लिए और इंतज़ार करना चाहिए, क्योंकि मार्केट के अंदर आपको वापस प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकती है और मार्केट वापस क्रैश होते हुए भी देखने को मिल सकता है, क्योंकि जिस प्रकार से कोविड नाइन्टीन के केसेस काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहे हैं, तो क्या आपको थोड़ा सा और इंतज़ार करना चाहिए? चलिए दोस्तों, सारी चीज़ों को डिटेल में एनालिसिस करने की कोशिश करते हैं और tata motors को कौन ऐसा शेयर से जो टक्कर दे सकता है वो भी जानने की कोशिश करेंगे। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर हम बात करें लास्ट ट्रेडिंग सेशन के बारे में तो tata motors का शेयर लास्ट ट्रेडिंग सेशन के अंदर तीन सौ सात रुपये पच्चीस पैसे पर क्लोज हुआ, यानी कि लगभग 1.81% की तेज़ी आपको लास्ट ट्रेडिंग सेशन के अंदर देखने को मिली है। इसी के साथ अगर बात करें तो लास्ट ट्रेडिंग सेशन के दौरान tata motors का शेयर तीन सौ छः रुपये पिचहत्तर पैसे पर ओपन हुआ, तीन सौ नौ रुपये पिचासी पैसे का इसने हाई बनाया और तीन सौ तीन रुपये पाँच पैसे का इसने लो बनाया। लेकिन tata motors ने जो यहाँ पर क्लोजिंग दी है वो काफ़ी अच्छी क्लोजिंग है, यानी कि पॉजिटिव क्लोजिंग आपको देखने को मिली है, लगभग दो परसेंट की तेज़ी आपको देखने को मिली है। और इसी के साथ में tata motors की जो सेल के रिजल्ट आए हैं, सेल के आंकड़े आए हैं, वो यहाँ पर मार्च महीने के बहुत अच्छे निकल कर आए। चाहे पीवी बिजनेस की बात करें या फिर कमर्शियल व्हीकल की बात करें, कमर्शियल बिजनेस की बात करें, सभी के अंदर काफ़ी अच्छे रिटर्न्स आपको देखने को मिले हैं। लगभग पूरे पिछले नौ सालों के रिकॉर्ड यहाँ पर tata motors ने ब्रेकआउट कर दिए हैं। तो क्या यहाँ से बड़ी तेज़ी बनने की संभावना है? जी हाँ दोस्तों, चलिए जानते हैं। यहाँ पर जो tata motors के टारगेट निकल कर आ रहे हैं, यहाँ पर स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जो tata motors का निकल कर आ रहा है वो 280 का है, यानी कि अगर आप अभी इसे बाय करके चलते हैं तीन सौ सात रुपये से आप इसमें एक फ्रेश एंट्री बनाते हैं तो 280 का आप यहाँ पर एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट देख सकते हैं। जब तक ये 280 का स्ट्रॉन्ग सपोर्ट ब्रेकआउट नहीं होता है तब तक आपको इस शेयर के अंदर भारी गिरावट देखने को नहीं मिलने वाली है। और अगर ये यहाँ से चलता है तो आपको इसके अंदर यानी कि जैसे ही क्वार्टर फोर के रिजल्ट यहाँ पर डिक्लेयर होंगे तो बहुत बड़ी तेज़ी देखने को मिल सकती है। शॉर्ट टर्म में ही यहाँ पर tata motors के तीन सौ पच्चीस रुपये के टारगेट निकल कर आ रहे हैं। इसी के साथ अगर आप tata motors के ग्राफ को भी देखेंगे तो इसमें आपको बहुत ज़्यादा तेज़ी देखने को मिल रही है। जी हाँ दोस्तों, वॉल्यूम बेस्ड काम भी tata motors के अंदर वापस बढ़ गया है। चाहे हम एनएसई की बात करें या बीएसई की बात करें, वॉल्यूम बेस्ड काम काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया है, लेकिन डिलीवरेबल बेस्ड काम अभी ज़्यादा नहीं बढ़ा है, क्योंकि यहाँ पर जितने भी ट्रेडर्स हैं, जितने भी इन्वेस्टर्स हैं, वो यहाँ पर अभी सिर्फ इंट्राडे कर रहे हैं, जिसके कारण यहाँ पर काफ़ी प्रॉफिट बुकिंग चल रही है। और अगर ऐसी ही प्रॉफिट बुकिंग चलती रही तो आपको यहाँ पर थोड़े बहुत करेक्शन देखने को मिल सकते हैं, लेकिन जब तक यहाँ पर tata motors का शेयर्स 280 के स्ट्रॉन्ग सपोर्ट को क्रॉस नहीं करता है तब तक आपको घबराने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है।
इसी के साथ अगर हम tata motors के क्वार्टर थर्ड के रिजल्ट के बारे में बात करें तो tata motors ने क्वार्टर थर्ड के अंदर अपना जो रेवेन्यू है वो क्वार्टर सेकंड के कंपेयर में काफ़ी अच्छा बुक किया था। यानी कि सितंबर महीने के क्वार्टर में tata motors ने नौ हज़ार छः सौ अड़सठ करोड़ रुपए का यहाँ पर रेवेन्यू दिखाया था। उसी के साथ अगर हम दिसंबर 2020 यानी कि क्वार्टर थर्ड के देखेंगे तो क्वार्टर थर्ड में आपको ये रेवेन्यू लगभग बहुत ज़्यादा यानी कि सत्तर गुना तेज़ी से बढ़ता हुआ देखने को मिला था। यहाँ पर कंपनी ने चौदह हज़ार छः सौ तीस करोड़ रुपए का रेवेन्यू बुक करा था। इसी के बारे में अगर हम बात करें कंपनी के नेट प्रॉफिट की तो कंपनी ने क्वार्टर थर्ड और क्वार्टर सेकंड के अंदर तो अपने इन्वेस्टर्स को लॉस बुक करके दिया है। लेकिन अच्छी खबर यह है कि अगर आप क्वार्टर टू के लॉस से क्वार्टर थ्री को कंपेयर करेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा लॉस यहाँ पर रिकवर होते हुए देखने को मिला है। क्वार्टर टू में कंपनी ने अपने इन्वेस्टर्स को 1212 करोड़ रुपए का लॉस हुआ था कंपनी को, और उसी के साथ अगर आप थर्ड क्वार्टर में देखेंगे तो वो लॉस कम होकर 638 करोड़ रुपए का ही हो गया है। तो यहाँ पर कंपनी ने लॉस काफ़ी ज़्यादा रिकवर कर लिया है और उम्मीदें लगाई जा रही है कि क्वार्टर फोर का जो रिजल्ट आने वाला है उसका रिजल्ट आपको रिकॉर्ड रिजल्ट देखने को मिलेगा, क्योंकि जनवरी मंथ की सेल की बात करें, फरवरी मंथ के सेल की बात करें या फिर मार्च मंथ के सेल की बात करें, तीनों के अंदर आपको काफ़ी अच्छे रिजल्ट देखने को मिले हैं। तीनों के, तीनों मंथ में आपको काफ़ी अच्छी सेल्स देखने को मिली है पीवी बिजनेस में और कमर्शियल बिजनेस के अंदर, दोनों के अंदर, जिसका इम्पैक्ट आपको क्वार्टर फोर के रिजल्ट के अंदर देखने को मिलेगा और जिसका फ़ायदा आपको tata motors के शेयर प्राइस पर भी देखने को मिलेगा। इसी के साथ अगले अपडेट की बात करें तो Tata Motors stock value increased over 300% in financial year 2021, यानी कि उम्मीदें लगाई जा रही है कि यहाँ पर जो यहाँ पर स्टॉक की वैल्यू है, यानी कि tata motors की जो स्टॉक की वैल्यू है वो यहाँ पर आपको 300% से बढ़ती हुई नज़र आ सकती है फाइनेंशियल ईयर 2021 के अंदर। तो आपको इसके लिए भी तैयार रहना है। और इसी के साथ में जो इसके कॉम्पिटिटर्स है यानी कि Maruti Suzuki stocks fell eight percent in the last quarter but gain nearly sixty percent in the fiscal, यानी कि उम्मीदें लगाई जा रही है कि मारुति सुजुकी जो कि यहाँ पर बहुत अच्छी कंपनी है उसने यहाँ पर 8% से वो शेयर गिर गया था लास्ट क्वार्टर के अंदर, लेकिन उम्मीदें लगाई जा रही है कि यहाँ पर 60% का आपको एक बूम मारुति सुजुकी के अंदर भी देखने को मिल सकता है। इसी के साथ आईसर की अगर बात करें तो रॉयल इनफील्ड जो कि यहाँ पर Bajaj, Hero and TVS stock also post significant gains, यानी कि अभी सबसे ज़्यादा मार्केट में जिस शेयर्स के ऊपर लोगों की नज़र है वो है ऑटो सेक्टर। ऑटो सेक्टर के अंदर काफ़ी अच्छी तेज़ी आपको देखने को मिल रही है और जैसे कि इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स की डिमांड आने वाले टाइम में काफ़ी तेज़ी से बढ़ने वाली है, जिसका इम्पैक्ट आपको ऑटो सेक्टर के हर एक शेयर्स के अंदर देखने को मिल सकता है। तो यदि आप ऑटो सेक्टर के किसी शेयर्स के अंदर इन्वेस्टमेंट करने का मन बना रहे हैं तो मैं आपको tata motors के लिए ही सजेस्ट करना चाहूँगा। हालांकि थोड़ा सा ये शेयर्स यहाँ पर स्ट्रॉन्ग जोन में है, लेकिन यहाँ से एक बार ये निकल गया तो आपको इसके अंदर बहुत बड़े-बड़े टारगेट देखने को मिल सकते हैं।
इसी के साथ अगर हम बात करें tata motors की, तो tata motors अभी मार्केट का शाइनिंग स्टार बना हुआ है। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आपको पता है मार्केट कंटिन्यूसली क्रैश हो रहा था, जिसका स्ट्रॉन्ग सपोर्ट अगर हम किसी शेयर्स को बोलें तो tata motors के ऊपर बहुत ज़्यादा दावेदारी है मार्केट को लेकर, क्योंकि अभी सबसे ज़्यादा यहाँ पर अगर किसी शेयर्स ने रिटर्न्स बनाकर दिए हैं, किसी शेयर्स ने अपने इन्वेस्टर्स का भरोसा जीता है, तो वो है tata motors. अगर लास्ट फेब्रवरी की बात करें तो लास्ट फेब्रवरी के अंदर tata motors अपने 52 वीक के हाई को भी टच करके आया था और यहाँ पर रिस्क लेवल बहुत कम है और गेनिंग आपको बहुत ज़्यादा है। इसी के साथ in the individual stock action Tata Motors is literally one of the shining stars on Dalal Street. जी हाँ दोस्तों, दलाल स्ट्रीट के अंदर tata motors एक शाइनिंग स्टार बना हुआ है with a whopping 300% plus gains in this fiscal. The stock market performance matches the bellwether auto stocks retail performance too. Its passenger vehicles business has scripted a remarkable turnover with sales soaring to an 8 year high. यानी कि अगर हम पैसेंजर व्हीकल्स बिजनेस की बात करें तो पैसेंजर व्हीकल्स बिजनेस में tata motors ने लगभग 8 साल के रिकॉर्ड को ब्रेकआउट कर दिया है, जो कि अपने आप में एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी उपलब्धि है। तो इसीलिए मैं आपको tata motors के हर एक अपडेट्स को आपके साथ शेयर करता रहता हूँ, tata motors के लिए हमेशा रिकमेंड करता रहता हूँ, क्योंकि ये शेयर्स आपको काफ़ी अच्छे रिटर्न्स बनाकर दे सकता है फ्यूचर में। तो यदि आप इसके अंदर इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो तीन सौ रुपये से तीन सौ दस रुपये का लेवल बहुत सही है परचेस करने के लिए। इसके बाद में यदि आप इसमें इन्वेस्टमेंट करने का मन बनाएंगे तो थोड़ी सी प्राइस आपको वहाँ पर बढ़ी हुई देखने को मिल सकती है। शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म दोनों के लिए ये शेयर्स बिल्कुल परफेक्ट है, तो आप इस शेयर्स को खरीद सकते हैं। लेकिन किसी भी शेयर्स के अंदर इन्वेस्टमेंट करने के पहले आपको अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से कंसल्ट कर लेना है, उसी के बाद में किसी भी शेयर्स के अंदर इन्वेस्टमेंट करना है, क्योंकि हमने ये वीडियो सिर्फ आपके नॉलेज पर्पज़ के लिए बनाई है।